हेलो my dear student, बेटा हम लोग ऑलरेडी दो मेथड डिस्कस कर चुके हैं डाटा को कलेक्ट करने का, जिसमें से एक मेथड बेटा हमारे पास था डायरेक्ट पर्सनल इन्वेस्टिगेशन। सेकंड हम लोगों ने लास्ट क्लास में किया था इनडायरेक्ट ऑरल इन्वेस्टिगेशन। और आज हम लोग करने वाले हैं बेटा third method, QUESTIONNARES METHOD of collecting data. Data को कलेक्ट करने का तीसरा और वेरी इंपॉर्टेंट मेथड जिससे एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप होता ही है। और मेथड क्या है भाई हमारे पास, वो QUESTIONNARES METHOD। आपको उसे ये QUESTIONNARES METHOD में डाटा कैसे कलेक्ट करेंगे। अच्छा, डायरेक्ट पर्सनल इन्वेस्टिगेशन में क्या होता था, हम एक एक घर में जाएँगे, डाटा को कलेक्ट करेंगे। सेकंड, इनडायरेक्ट ऑरल इन्वेस्टिगेशन में क्या होता था, हम किसी एक पर्सन को बुलाएँगे और उससे सारा डाटा क्या कर लेंगे भाई, कलेक्ट कर लेंगे। और तीसरा हमारा मेथड क्या है भाई, QUESTIONNARES METHOD। इस मेथड में हम डाटा को कैसे कलेक्ट करते हैं, बहुत सिंपल वे में समझेंगे बेटा। सबसे पहले बेटा अगर मुझे डाटा को कलेक्ट करना है बहुत बड़े एरिया में, यानी कि एरिया ऑफ इन्वेस्टिगेशन बहुत लार्ज है जहाँ से मुझे डाटा कलेक्ट करना है, है ना। इन्वेस्टिगेशन आप समझिए, जैसे सपोज करो मुझे पता लगाना है भाई कि कितने परसेंट लोग पढ़े लिखे हैं या उनकी एवरेज इनकम क्या है या कितने लोगों के पास एम्प्लॉयमेंट है और वो किस किस तरह के एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड है। अगर मुझे किसी भी तरह का ये क्या करना है भाई, इन्वेस्टिगेशन करना है और एरिया ऑफ इन्वेस्टिगेशन बहुत लार्ज है, बहुत बड़े ले, ले, बहुत बड़े लेवल पर मुझे इन्वेस्टिगेशन करना है, तब मैं यूज करता हूँ भाई QUESTIONNARES METHOD का। इस मेथड में क्या होता है, सबसे पहले मैं एक क्वेश्चनरीज प्रिपेयर करता हूँ, मीनिंग एक पेपर पर मैं क्या करूँगा बेटा, कुछ क्वेश्चंस को पुटअप कर लूँगा। जैसे कि मुझे यही पता लगाना था कि कितने लोगों की एवरेज इनकम क्या है, तो पहले मैं यही पूछूँगा उनसे भाई कि आपके फैमिली में कितने पर्सन है। मैं एक क्वेश्चन पेपर पर बहुत सारे क्वेश्चंस को पुटअप करूँगा, आपकी फैमिली में कितने पर्सन है, कितने लोग वर्किंग है, कहाँ कहाँ वर्किंग है, उनकी सैलरी क्या है और सब फैमिली के मेंबर्स की मिलाकर एवरेज सैलरी क्या है। मीनिंग एक पेपर पर बहुत सारे क्वेश्चंस को पुट कर लिया जाता है, लिख लिया जाता है इन्वेस्टिगेशन के अकॉर्डिंग। जिस एरिया की इन्वेस्टिगेशन मैं करने वाला हूँ या जिस चीज की मैं इन्वेस्टिगेशन करने वाला हूँ, उस इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड, इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को, कुछ क्वेश्चंस को हम एक पेपर के ऊपर नोट डाउन कर लेते हैं।
अब उसके बाद उन क्वेश्चंस को हम क्या करते हैं भाई, जो जहाँ से मुझे डाटा कलेक्ट करना है उन लोगों के घर तक मैं उन क्वेश्चन पेपर को पहुँचा देता हूँ। उसके बाद उस क्वेश्चन पेपर को भरते हैं और मेरे पास वो रिटर्न कर देते हैं। तो इसी मेथड को बेटा हम क्या बोलते हैं भाई, क्वेश्चनरीज मेथड। एक हल्का सा देखो विद डेफिनेशन समझते हैं क्वेश्चनरीज मेथड के अंदर, बहुत सिंपल है। मीनिंग समझते हैं भाई क्वेश्चनरीज मेथड का मीनिंग क्या है। तो लिखा है देखो भाई मीनिंग के अंदर आपके पास, आ जा भाई कहाँ जा रहा है भाई मीनिंग, हाँ जी, तो क्या लिखा है भाई, अंडर दिस मेथड, इस मेथड में data are collected by the preparing a questionnaires. इस मेथड में मैं डाटा को कलेक्ट करता हूँ एक क्वेश्चनरीज को प्रिपेयर करके। अब ये क्वेश्चनरीज क्या होती है बता रखा है भाई इसके अंदर, a questionnaires consist of a list of question. Questionnaires में क्या होता है बेटा, एक लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस होता है, क्वेश्चंस की कुछ लिस्ट होती है, ठीक है भाई, related to field of investigation, related to field of investigation. यानी कि इस मेथड में डाटा को कलेक्ट करेंगे क्वेश्चनरीज की हेल्प से, and questionnaires means a list of question, a list of question related to investigation या फील्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन। तो इस सिंपल सी डेफिनेशन है, under this method, question method के बेटा क्या डेफिनेशन बनी, under this method data is collected, data is collected through questionnaires and questionnaires is the list of question related to field of investigation. जिस चीज की आपको इन्वेस्टिगेशन करनी है उससे रिलेटेड आप एक क्वेश्चनरीज को प्रिपेयर करते हो और उसके थ्रू हम क्या करते हैं, डाटा को कलेक्ट करते हैं। लेकिन यहीं पर खत्म नहीं होता, इसके हमारे पास क्या है बेटा, दो मेथड हैं, यानी कि क्वेश्चनरीज मेथड के हमारे पास दो पार्ट हैं। एक है बेटा हमारे पास यहां पर लिखा है there are two ways of collecting of data on the basis of questionnaires. Questionnaires के बेस पर मेरे पास दो मेथड हैं जिसके थ्रू बेटा मैं क्या कर सकता हूं, मैं डाटा को कलेक्ट कर सकता हूं। अब ये दो मेथड क्या क्या है बेटा, एक है भाई हमारे पास मेलिंग मेथड और एक है बेटा हमारे पास इनोमिनेटर मेथड। मेलिंग मेथड और इनोमिनेटर मेथड में थोड़ा सा अगर डिफरेंस को समझें कि क्या क्या डिफरेंस है और क्या इसका मीनिंग है। अगर बेटा मैंने एक क्वेश्चनरीज को प्रिपेयर किया, लिस्ट ऑफ क्वेश्चन को बनाया और उस लिस्ट ऑफ क्वेश्चन को मैं क्या करता हूँ बेटा, इन्फॉर्मेंट के पास, इन्फॉर्मेंट मीन्स जिससे मुझे डाटा कलेक्ट करना है, मैं अपनी इस क्वेश्चनरीज को इन्फॉर्मेंट के पास मेल कर दूँ। मेल का मतलब मैं उसे मैसेज के थ्रू पहुँचा सकता हूँ, मैं उसे कोरियर के थ्रू पहुँचा सकता हूँ, मैं उसे पोस्ट के थ्रू पहुँचा सकता हूँ, मैं उसे ईमेल के थ्रू पहुँचा सकता हूँ। मीनिंग मैंने क्वेश्चनरीज प्रिपेयर किया और अपनी इस क्वेश्चनरीज को इन्फॉर्मेंट के पास भेज दिया और उससे रिक्वेस्ट की कि भैया आप इस क्वेश्चनरीज को फिल करने के बाद तीन दिन में, पाँच दिन में, दस दिन में हमारे पास रिटर्न भेज दो। तो इस मेथड को मैं क्या बोलता हूँ बेटा, questionnaires by mailing method. Questionnaires by mailing method क्या होता है भाई इसके अंदर? इस मेथड में क्वेश्चनरीज को प्रिपेयर किया जाता है, फिर इस क्वेश्चनरीज को इन्फॉर्मेंट के पास मेल कर दिया जाता है, मतलब उनके पास भेज दिया जाता है किसी भी तरह से। और उस क्वेश्चनरीज में बेटा याद रखना क्या होती है भाई, एक रिक्वेस्ट होती है कि भाई साहब आप हमारे इस क्वेश्चनरीज को भरकर विद इन टाइम हम तक क्या कर दो भाई, रिटर्न कर दो। मतलब जबरदस्ती नहीं कर सकते आपको भरकर भेजनी है वरना मार लगेगी। नहीं भाई, आप उससे क्या करोगे, रिक्वेस्ट करोगे कि भाई हम आपको एक क्वेश्चनरीज भेज रहे हैं, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप इन क्वेश्चन को फिलअप करो और कुछ दिनों के अंदर जो भी आपने टाइम पीरियड दोगे उस टाइम पीरियड में हमारे क्वेश्चनरीज को वापस हमें लौटा दो, which is called questionnaires by mailing method. देखो हल्की सी इसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं भाई, क्या डेफिनेशन लिखा है भाई मेलिंग मेथड के अंदर। बोला आपके पास in this method a questionnaires are prepare according to the objective, according to the objective of study. एक मैं क्वेश्चनरीज को प्रिपेयर करता हूं according to the objective of study and is mailed to the informant, और इन्फॉर्मेंट के पास इसे भेज दिया जाएगा विद द रिक्वेस्ट। देखो ऐसा लिखा कि नहीं लिखा भाई, with the request to answer and return them within a specified time period. आप एक क्वेश्चनरीज को प्रिपेयर करोगे, फिर उस क्वेश्चनरीज को मेल करोगे, यही डेफिनेशन में लिखा है, विद अ रिक्वेस्ट, साथ में एक रिक्वेस्ट करोगे कि भैया हमारे इस क्वेश्चनरीज को रिटर्न कर देना भाई, अपने पास रख कर मत बेटा बैठ जाना, कभी उसे रखो या उसे फेंक दो। नॉर्मली क्या होता है बेटा, आपने ऐसा देखा भी होगा जब आप बुक्स परचेज करते हो तो बुक के साथ में ये क्वेश्चनरीज आती है कि इसमें कुछ त्रुटि है तो बताएँ, क्वेश्चन में कोई मिस्टेक है तो बताएँ, आपको हमारी बुक कैसी लगी है, उस पर लिखा होता है फीडबैक फॉर्म बेटा एक तरह से। तो वो क्वेश्चनरीज मेथड ही होता है जिससे वो आपके कुछ इन्फॉर्मेशन आपसे लेना चाहते हैं। ठीक है भाई, तो क्वेश्चनरीज बाय मेलिंग मेथड में क्या होता है, हम क्वेश्चनरीज को इन्फॉर्मेंट के पास भेज देते हैं with a request to return it within a specified time, is called questionnaires by mailing method. एक और होता है बेटा, चलो पहले हम इस मेथड के कुछ एडवांटेजेस और कुछ इसके डिसएडवांटेजेस समझ लेते हैं भाई। इस मेथड के क्या-क्या एडवांटेजेस हैं, क्या-क्या डिसएडवांटेजेस हैं और कहाँ-कहाँ पर ये मेथड सुटेबल है। तो पहला बता रखा area under investigation is very wide. अगर बहुत बड़ा एरिया है तो भैया एक एक पर्सन से जाकर डाटा कलेक्ट नहीं कर सकते आप लोग, आप क्वेश्चनरीज को मेल करके डाटा को कलेक्ट कर सकते हो। तो questionnaires by mailing method is suitable when area of investigation is wide.
दूसरा, informant are literate and educated. ये मेथड तभी सुटेबल है जब इन्फॉर्मेंट्स कैसे होंगे बेटा, लिटरेट होंगे। आपने अपने इन्फॉर्मेंट के बाद क्वेश्चन भेज दी, बट वो तो पढ़े लिखे नहीं है, तो सोचो क्या ये मेथड यूज कर पाओगे? तो क्वेश्चनरीज मेथड कब यूज हो पाएगा बेटा? पहला ये मेथड तब यूज हो पाएगा जब, यानी कि इस मेथड का यूज तब करेंगे जब एरिया ऑफ इन्वेस्टिगेशन बहुत बड़ा है। मान लो छोटा सा इन्वेस्टिगेशन का एरिया है, पाँच घरों से आपको डाटा लेना है, तो भाई घर भाग कर ना ले पाओगे, घर जाओगे जाकर चाय भी पियोगे, डाटा भी लेकर आ जाओगे। लेकिन अगर इन्वेस्टिगेशन का एरिया बहुत लार्ज है तब आप यूज क्या करोगे भाई, क्वेश्चनरीज, वो भी कैसे, मेलिंग मेथड से। दूसरा, इंफॉर्मेंट आर लिटरेट, ये मेथड तभी ही यूज किया जा सकता है भाई जब इंफॉर्मेंट्स कैसे होंगे बेटा, लिटरेट। लिटरेट मीन्स पढ़े लिखे। अगर इंफॉर्मेंट्स पढ़े लिखे हैं तब तो ये मेथड यूजफुल है, और इंफॉर्मेंट अगर अनपढ़ है, पढ़ा लिखा नहीं है, तो ये मेथड यूजफुल नहीं है बेटा। तीसरा, ये मेथड कहाँ पर यूजफुल है, when original and first hand data is required. अगर आपको बिल्कुल ओरिजिनल और फर्स्ट हैंड डाटा रिक्वायर है, मीनिंग आप बिल्कुल ओरिजिनल डाटा चाहते हो भाई, तो आप किस मेथड का यूज कर सकते हो, क्वेश्चनरीज मेथड का। यहाँ पर आपको अपना और ओरिजिनल डाटा मिलेगा। दूसरा, when it is compulsory by law to fill questionnaires. Normally ये मेथड तभी यूजफुल है जब लॉ के थ्रू क्वेश्चनरीज को भरना कंपलसरी है, अदरवाइज ये मेथड यूजफुल नहीं है। मीनिंग ये मेथड नॉर्मली गवर्नमेंट ही यूज कर पाती है, हम लोग इस मेथड का यूज नहीं कर सकते। खुद सोचो बेटा, मुझे अगर कोई इन्वेस्टिगेशन करनी है और मैं कोई क्वेश्चनरीज भेज दूँ बेटा आपके घर पर, तो क्या आप उसे फिल करके रिटर्न करोगे? I think आप नहीं करोगे, वो क्वेश्चनरीज आपके घर में ऐसे ही पड़ी रहेगी। ठीक है भाई, मैं एक लिस्ट ऑफ क्वेश्चन आपके यहाँ पर भेज दूँ, कितने जने हैं, कितने लोग पढ़े लिखे हैं, कौन किस स्कूल में पढ़ता है, और आपसे रिक्वेस्ट करूँ भैया से भरकर भेज देना, तो भाई आप तो अपने स्कूल का फॉर्म नहीं भरते आज तक, आपके पास जो फॉर्म आपको मिल जाता है वो आप बीस दिन बाद भर कर भेजते हो। तो खुद सोचो क्या क्वेश्चनरीज आप भरकर भेजोगे? नहीं। तो सीधी सी बात है भाई, ये मेथड तभी यूजफुल होगा जब लॉ के थ्रू कंपलसरी है कि आपको क्वेश्चनरीज भरना पड़ेगा, और लॉ के थ्रू कब कंपलसरी होगा? जब गवर्नमेंट फॉर्म भरवाएगी। तो यानी कि ये एक तरह से माना जाए क्वेश्चनरीज मेथड गवर्नमेंट के लिए तो यूजफुल है, हम लोग प्राइवेट लोगों के लिए ये मेथड यूजफुल नहीं होता डाटा को कलेक्ट करने के लिए। तो ये तो रही बेटा इसकी सुटेबिलिटी। अब और बात करते हैं बेटा सुटेबिलिटी के साथ साथ अब हम बात करते हैं क्या क्या इस मेथड के मेरिट्स हैं और क्या इस मेथड के डिसमेरिट हैं, डीमेरिट्स हैं बेटा। तो पहला मेरिट यही है, इकोनॉमिकल है। इकोनॉमिकल का मतलब होता है बेटा सस्ता। ये मेथड बहुत ही सस्ता है डाटा को कलेक्ट करने के लिए। सस्ता क्यों है भाई? आपको क्वेश्चन बनानी है, घर पर भेज देनी है, बंदों की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ठीक है भाई, बस दो रुपये लगेंगे पोस्ट के या पाँच रुपये लगेगा पोस्ट का, आपको आपका डाटा मिल जाएगा।
वाइड कवरेज, बहुत बड़ा कवरेज कर सकते हैं बेटा इस मेथड से। आप यहीं बैठे बैठे बेटा वेस्ट बंगाल से भी डाटा मंगवा सकते हैं, ठीक है, यहीं बैठे बैठे आप चेन्नई से डाटा मंगवा सकते हो। मीनिंग इस मेथड का बहुत बड़ा कवरेज है। ओरिजिनल एंड रिलायबल डाटा आपको ओरिजिनल मिलेगा और डाटा आपको बेटा कैसे मिलेगा भाई, रिलायबल मिलेगा, फ्री फ्रॉम बायस, मतलब बिचौलिया कोई इस बायस का मतलब होता है किसी भी इसके व्यक्ति का उसके ऊपर प्रभाव पड़ना, तो बायस तो इसमें होगा ही नहीं बेटा, क्योंकि यहाँ पर कोई और पर्सन तो है नहीं डाटा फिल करवाने वाला, आप हो और लास्ट में वो पर्सन है जो आपको डाटा देगा। तो ये क्या रहे बेटा इसके मेरिट्स, इकोनॉमिकल है और वाइड एरिया को कवर करेगा, ओरिजिनल और रिलायबल डाटा मिलेगा और फ्री फ्रॉम बायस होगा बेटा। और उसके अलावा पढ़ लेते हैं भाई इसके डीमेरिट्स क्या क्या है भाई। इसके डीमेरिट हैं lack of interest, lack of interest सबसे पहला डीमेरिट यही है कि लोग क्वेश्चनरीज को भरने में इंटरेस्ट नहीं लेते हैं, क्वेश्चनरीज को भरने में इंटरेस्ट नहीं लेते हैं, लैक ऑफ इंटरेस्ट। दूसरा लिमिटेड यूज, लिमिटेड यूज का मतलब क्या हुआ, आप इसे वहीं तो यूज कर सकते हो भाई जहां पर पर्सन लिटरेट होंगे, जहां इलिटरेट पर्सन है क्या वहां पर मेथड यूज हो पाएगा? नहीं, तो इसका लिमिटेड यूज है। लैक ऑफ एक्यूरेसी, इसमें गलतियां बहुत ज्यादा होती हैं भाई। आपने अगर मान लो किसी को दे भी दी क्वेश्चन भरने के लिए, उसने क्वेश्चन भर भी दी, पता नहीं क्या की क्या भर कर देगा बेटा, तो इसमें लैक ऑफ एक्यूरेसी होगा और इनफ्लेक्सिबल है। इनफ्लेक्सिबल का मतलब क्या है, अगर मैं किसी से डाटा पूछने जाता हूं तो मैं उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चंस को चेंज कर देता हूं जैसे वो समझना चाह रहा है। इसमें आपने एक क्वेश्चन को लिख कर दे दिया, चाहे उस पर्सन को वो क्वेश्चन समझ में आए या ना आए, आपको उसी को वही क्वेश्चन पढ़ना बेटा, फ्लेक्सिबल नहीं है, बिल्कुल फिक्स है। तो क्वेश्चन मेथड में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती, आप डायरेक्टली जाकर बात करोगे तो फ्लेक्सिबिलिटी, आप उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चंस को चेंज कर सकते हो। तो ये मेथड की अगर बात करें डिमेरिट्स की, तो लैक ऑफ इंटरेस्ट होता है, लिमिटेड यूज है, लैक ऑफ एक्यूरेसी है और इनफ्लेक्सिबल है। तो ये था बेटा आपके पास questionnaires method by mailing method. तो मैं फिर से बताता हूँ, क्वेश्चनरीज मेथड के दो पार्ट हैं, एक क्वेश्चनरीज बाय मेलिंग मेथड है और एक क्वेश्चनरीज बाय इनोमिनेटर मेथड है। अब आपको हम बात करते हैं बेटा किसकी, क्वेश्चनरीज बाय इनोमिनेटर मेथड। तो इस मेथड की हम बात करेंगे भाई नेक्स्ट क्लास में, आप इसे देखोगे। तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक जरूर कर देना अगर समझ में आए तो। अपने घर पर रहें और सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।